इस वीडियो में आपको इस पाठ में आए प्रश्नों के लिखित उत्तर मिलेंगे। नमस्कार सभी को, hindi_kalakendra में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब करें व बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चिड़िया की बच्ची। बच्चों, इस पाठ को हमने इसके भाग एक में पढ़ा व समझा था। अब इसके अभ्यास प्रश्नों को देखते हैं। कहानी से किन बातों से ज्ञात होता है कि माधव दास का जीवन संपन्नता से भरा था और किन बातों से ज्ञात होता है कि वह सुखी नहीं था? माधव दास का जीवन संपन्नता से भरा था, ये निम्नलिखित बातों से पता चलता है। उसके पास संगमरमर की कोठी है, बहुत सारे बगीचे और सोना मोती हैं। सेठ ने चिड़िया से कहा कि उसका पूरा घर सोने से बनवा देगा, जिसमें मोतियों की झालर लटकेगी। चिड़िया को सोने से मंडने व सोने की कटोरी देने की बात भी कही। वह साथ ही दास दासियों की कमी नहीं होगी। तो इन सब बातों से पता चलता है कि माधव दास का जीवन संपन्नता से भरा था। माधव दास ने जब चिड़िया से कहा कि जी भरकर भी कुछ खाली सा रहता है एवं संध्या को स्वप्न की भांति गुजारता है, उसका महल सूना है, वहां कोई चहचहाता नहीं, चिड़िया के आने से उसका चित्त प्रसन्न हुआ। इन सब बातों से ज्ञात होता है वह सुखी नहीं था। माधव दास क्यों बार बार चिड़िया से कहता है कि ये बगीचा तुम्हारा ही है? क्या माधव दास निस्वार्थ मन से कह रहा था? स्पष्ट कीजिए। निस्वार्थ का अर्थ है बिना किसी मतलब के या बिना किसी स्वार्थ के। नहीं, माधव दास निस्वार्थ मन से ऐसा नहीं कह रहा था। उसके पास आलीशान कोठियां, धन दौलत, दास दासियां सब थे, परंतु उसके मन को सुख नहीं था। चिड़िया के आने से उसके चित्त को प्रसन्नता मिली, इसलिए वह अपनी आध्यात्मिक सुख शांति के लिए चिड़िया से कह रहा था कि यह बगीचा तुम्हारा ही है। माधव दास के बार बार समझाने पर भी चिड़िया सोने के पिंजरे और सुख सुविधाओं को कोई महत्व नहीं दे रही थी। दूसरी तरफ माधव दास की नज़र में चिड़िया की जिद का कोई तुक न था। माधव दास और चिड़िया के मनोभावों के अंतर क्या क्या थे, अपने शब्दों में लिखिए। तो दोनों के मन के भाव अलग अलग थे। माधव दास को तो क्या चिंता थी कि चिड़िया को यहीं रोकना है, और चिड़िया के मन में क्या चल रहा था कि उसको अपनी माँ के पास जाना है। माधव दास का जीवन संपन्नता से भरा होने के बाद भी जीवन में अकेलापन था। चिड़िया के आते ही उसके मन को बहुत खुशी मिली, इसलिए उसे चिड़िया की परेशानी से कोई मतलब नहीं था। वह तो ये चाहता था कि वो हमेशा के लिए उसके बगीचे में रुक जाए। उधर चिड़िया को सेठ माधवदास और उसकी धन दौलत से कुछ लेना देना नहीं था। उसे तो बस इतना पता था कि उसकी माँ उससे बहुत प्यार करती हैं और वो उसकी राह देख रही होंगी।
कहानी के अंत में नन्ही चिड़िया का सेठ के नौकर के पंजे से भाग निकलने की बात पढ़कर तुम्हें कैसा लगा? चालीस पचास या इससे कुछ अधिक शब्दों में अपनी प्रतिक्रिया लिखिए। नन्ही चिड़िया का सेठ के नौकर के पंजे से भाग निकलने की बात सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर उसे नौकर पकड़ लेता तो सेठ उसे हमेशा के लिए सोने के पिंजरे में कैद कर लेता। फिर वो हमेशा के लिए अपनी माँ के प्यार, खुली हवा में खेलने, फूलों से बात करने, सूरज की धूप का आनंद लेने आदि से वंचित रह जाती। उधर उसकी माँ उसकी राह देखती ही रह जाती। माँ मेरी बाट देखती होगी, यानी माँ मेरी राह देखती होगी। नन्ही चिड़िया बार बार इसी बात को कहती है। आप अपने अनुभव के आधार पर बताएं कि हमारी ज़िंदगी में माँ का क्या महत्व है। तो ये आप एक बार अपने मन से सोचो और उसके बाद लिखो कि आपकी माँ का आपके जीवन में क्या महत्व है। जैसे हमारी ज़िंदगी में माँ का महत्व सबसे ज़्यादा है, क्योंकि उनका प्यार सबसे अनमोल होता है। वो हमें जीवन देने से लेकर हमारा पालन पोषण करती हैं। माँ की गोद दुनिया में सबसे सुरक्षित जगह होती है, जो कि आपने कहानी में देखा ना, चिड़िया को सबसे ज़्यादा सुरक्षित जगह कहाँ मिली? अपनी माँ के सीने से लगकर। वो हमें निस्वार्थ भाव से प्रेम करती हैं, हमारे लिए क्या सही है और क्या गलत, सब बातों के लिए अपने अनुभव से सही फैसला लेती हैं, जो हमेशा हमारे ही हित को ध्यान में रखकर लिया जाता है। हमारी गलतियों के लिए माफ़ भी कर देती हैं। इस कहानी का कोई और शीर्षक देना हो तो आप क्या देना चाहेंगे और क्यों? तो ये कहानी पढ़कर आप सोचिए, जो आपका मन हो वो शीर्षक आप इसको दे सकते हैं। जैसे मुझे लगा कि इस कहानी का कोई और शीर्षक देना हो तो हम इसे माँ का प्यार देना चाहेंगे, क्योंकि इस कहानी में चिड़िया ने अपनी माँ के प्यार के सामने सेठ की धन दौलत सब ठुकरा दी थी। कहानी से आगे इस कहानी में आपने देखा कि वह चिड़िया अपने घर से दूर आकर भी फिर अपने घोंसले तक वापस पहुंच जाती है। मधुमक्खियों, चींटियों, ग्रह नक्षत्रों तथा प्रकृति की अन्य विभिन्न चीजों में हमें एक अनुशासनबद्धता देखने को मिलती है। इस तरह के स्वाभाविक अनुशासन का रूप आपको कहाँ-कहाँ देखने को मिलता है, उदाहरण देकर बताइए। जैसे मौसम के अनुसार ऋतुओं का बदलना, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना, बीजों से नए पौधों का बनना, सूर्य का पूर्व दिशा में उगना और पश्चिम दिशा में अस्त होना, ये सारे स्वाभाविक अनुशासन के उदाहरण हैं। ऐसे ही और उदाहरण आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। सोच कर लिखिए कि यदि सारी सुविधाएं देकर एक कमरे में आपको सारे दिन बंद रहने को कहा जाए तो क्या आप स्वीकार करेंगे? बिल्कुल नहीं। आपको अधिक प्रिय क्या होगा, स्वाधीनता या प्रलोभनों वाली पराधीनता? तो हमें स्वाधीनता ज़्यादा प्रिय है। ऐसा क्यों कहा जाता है कि पराधीन व्यक्ति को सपने में भी सुख नहीं मिल पाता? नीचे दिए गए कारणों को पढ़ें और विचार करें। जैसे, क्योंकि किसी को पराधीन बनाने की इच्छा रखने वाला व्यक्ति स्वयं दुखी होता है, वह किसी को सुखी नहीं कर सकता। किसी को पराधीन बनाने वाला व्यक्ति स्वयं दुखी होता है, ये हर बार सही नहीं हो सकता। हर किसी को सुख सुविधाएं प्रदान कर उसे सुखी रखने की कोशिश कर सकता है, किंतु जो पराधीनता में जी रहा है वह सुखी होगा कि नहीं उसके बारे में कह पाना मुश्किल है। जैसे कि आप अपने घर में पालतू जानवर रखते हो, चाहे वो कुत्ता हो या कोई चिड़िया हो, तो आप अपने हिसाब से उसको सारी सुख सुविधाएं देने की कोशिश करते हो, लेकिन वो सुखी है या नहीं ये तो उसका मन ही जानता है, है ना? क्योंकि पराधीन व्यक्ति सुख के सपने देखना ही नहीं चाहता। ये कहना कि पराधीन व्यक्ति सुख के सपने देखना ही नहीं चाहता गलत होगा, क्योंकि पराधीनता के चलते अगर उसके मन में शांति नहीं है तो वह स्वाभाविक रूप से वह चाहते हुए भी सुख के सपने नहीं देख पाएगा। क्योंकि पराधीन व्यक्ति को सुख के सपने देखने का भी अवसर नहीं मिलता, तो सपनों पर किसी का वश नहीं है, चाहे वो पराधीन हो या आजाद। लेकिन जब इंसान का मन प्रसन्न न हो तो वह सुख के सपने अवसर मिलते हुए भी नहीं देख पाएगा। तो ये बात आप समझ गए ना कि जब हमारा मन प्रसन्न होगा तभी हम कोई भी काम अच्छे से कर पाएंगे। अनुमान और कल्पना। आपने गौर किया होगा कि ध्यान से देखा होगा कि मनुष्य, पशु, पक्षी, इन तीनों में ही माएँ अपने बच्चों का पूरा पूरा ध्यान रखती हैं। प्रकृति की इस अद्भुत देन का अवलोकन कर अपने शब्दों में लिखिए। तो इस तरह के नज़ारे आपने जरूर देखे होंगे। सारे पक्षी, पशु, माँ सब अपने बच्चों का कितना ख्याल रखती हैं, इस तरह की ममता आपने जरूर देखी होगी। इनके हिसाब से आप अपने शब्दों में लिखिए। जैसे माँ शब्द सुनते ही हमारे मन में एक करुणा का भाव उत्पन्न हो उठता है और लगता है कि माँ का अपने शिशु के प्रति प्रेम शब्दों में व्यक्त कर पाना मुश्किल है। माँ द्वारा अपने बच्चों का पूरा ध्यान रखने की कहानियाँ हम अक्सर सुनते रहते हैं। ये प्रकृति की एक अद्भुत देन ही है जो एक माँ को वह अपार शक्ति प्रदान करती है, जिसके बलबूते वह दुनिया की बड़ी से बड़ी परेशानी से लड़ने व अपने बच्चों की रक्षा करने के लिए अपने प्राणों की बाजी तक लगाने को तैयार रहती है। भाषा की बात। पाठ में पर शब्द के तीन प्रकार के प्रयोग हुए हैं, जैसे गुलाब की डाली पर एक चिड़िया आन बैठी है। इसका अर्थ क्या हुआ? गुलाब की डाली के ऊपर एक चिड़िया आकर बैठी, तो यहाँ पर का अर्थ हुआ के ऊपर। कभी पर हिलाती थी, तो यहाँ पर पर का अर्थ है पंख। पर बच्ची कांप कांप कर माँ की छाती से और चिपक गई, तो इस पर का अर्थ हुआ परंतु। तीनों पर के प्रयोग तीन उद्देश्यों से हुए हैं। इन वाक्यों का आधार लेकर आप भी पर का प्रयोग कर ऐसे तीन वाक्य बनाइए जिनमें अलग-अलग उद्देश्यों के लिए पर के प्रयोग हुए हों। जैसे पेड़ पर आम लगे हैं, तो यहाँ इस पर का अर्थ हुआ के ऊपर। चिड़िया के पर उड़ने के काम आते हैं, तो यहाँ पर का अर्थ हुआ पंख। बाजार जाना है पर बारिश में जाना ठीक नहीं, तो इस पर का अर्थ हुआ लेकिन या परंतु। पाठ में तैने, क्षण भर, खुश करियो तीन वाक्यांश ऐसे हैं जो खड़ी बोली हिंदी के वर्तमान रूप में, जो आज हम इन शब्दों को तैने की जगह तूने, क्षण भर को क्षण भर, खुश करियो की जगह खुश करना लिखे बोले जाते हैं। लेकिन हिंदी के निकट की बोलियों में कहीं-कहीं इनके प्रयोग होते हैं। इस तरह के कुछ अन्य शब्दों की खोज कीजिए। इस पाठ में कुछ इसी तरह के शब्द आए हैं, जैसे आन, जिसका अर्थ है आकर, टिक गई, रुक गई, बहुतेरी, बहुत सारी, निरी, केवल, इतने, थोड़ी देर और, सोच न करें, चिंता न करें। इस कहानी को एक बार फिर से पढ़ो। माँ हमारी जन्मदाता है, इसलिए उनका सम्मान हमेशा करना चाहिए। आप अपनी माँ से कितना प्यार करते हैं, ये बात उन्हें लिख कर बताइए। सुझाव व सुधारों के लिए कमेंट बॉक्स में लिखें। अगर हमारे वीडियो बन ही रहे हैं आपके फेवरेट, तो फिर क्यों ना करें इनको लाइक, सब्सक्राइब और रिकमेंड। हमें और बेहतर बनाने के लिए आप कर सकते हैं कमेंट। धन्यवाद।